कबीर कह गए हैं, तिनका कभऊ न नींदिए, जो पावन तर होए, कबहू उड़ी आखिन पड़े तो पीर घनेरी होए। एक वक्त था जब चीन अपने सामने छोटे-छोटे देशों को तुच्छ समझता था, लेकिन अब वही तिनके उसके आंखों में घुस रहे हैं और उसे बड़ी पीड़ा हो रही है। अपनी विदेश नीति को सबसे अच्छा मानने वाला जिनपिंग अब बड़ा ही पछता रहा है। जहां अब नए नाटो से परेशान हो रहा है जिनपिंग, तो वहीं दूसरी तरफ Armeni@ अजरबैजान की लड़ाई में अब रूस के साथ-साथ एक और देश कूद गया है। क्या अजरबैजान को अकेला छोड़कर अब भागेगा तुर्की, और क्या पाकिस्तान को बहुत बड़ी कीमत चुकानी पड़ेगी? आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। एक वक्त था चीन के विदेश मंत्री वांग यी जो कभी क्वाड का मजाक उड़ाते नहीं थकते थे, और आज वो डर रहे हैं। क्वाड देशों के समूह को इंडो पैसिफिक नाटो का नाम दे रहे हैं। वांग यी ने क्वाड का मजाक उड़ाते हुए कहा था कि क्वाड को कूड़े में फेंक देना चाहिए, यह कूड़े में फेंकने लायक आइडिया ही है। यह आइडिया समुद्री झाग की तरह खुद ही खत्म हो जाएगा। लेकिन अब जैसे ही क्वाड की दूसरी बैठक हुई और सदस्य देशों का रुख पॉजिटिव हुआ तो चीन के होश उड़ने लगे हैं। यहाँ तक कि चीनी मीडिया भी अब क्वाड को लेकर तरह-तरह की भड़काऊ बातें कह रही है। वैसे आपको बता दें, इस क्वाड की शुरुआत 2007 में हुई थी और क्वाड में चार देश अमेरिका, जापान, Australia और भारत शामिल हैं। मार्च में महामारी को लेकर क्वाड की मीटिंग हुई थी और इसमें पहली बार न्यूजीलैंड, दक्षिण कोरिया और वियतनाम भी शामिल हो गया था। इस समूह के गठन के बाद से ही चीन चिढ़ा हुआ है और लगातार इसका विरोध कर रहा है, क्योंकि चीन जानता है कि यह आगे चलकर क्या बनने वाला है। चीन इसे समझ रहा है कि यह इंडो पैसिफिक क्षेत्र में नाटो देशों की तरह काम करेगा चीन को काउंटर करने के लिए, और इस तरह की प्रक्रिया चल भी रही है। जैसे नाटो देशों के ऊपर किसी एक देश पर अगर हमला होता है तो यह माना जाता है कि वह सभी देशों पर हमला है और नाटो सदस्य मदद करने के लिए आगे आते हैं। वैसे ही इंडो पैसिफिक क्षेत्र के इस नाटो का भी मुख्य केंद्र है चीन, और अगर चीन की तरफ से इन चारों देशों में से किसी एक पर भी हमला होता है तो बाकी देश भी आएंगे। वैसे आपको बता दें, इन चार देशों के समूह में जल्द ही और भी देश आसियान के जुड़ने वाले हैं, जैसे कि वियतनाम, दक्षिण कोरिया, मलेशिया। यही वजह है कि चीन डर रहा है, क्योंकि अकेले अकेले तो वह डराकर, धमकाकर, सैन्य कार्रवाई करके देशों को बस में करता है, लेकिन जब सारे एक साथ आएंगे तो उन्हें अपनी बस में करना मुश्किल हो जाएगा। अब भारत को वह शिक्षा दे रहा है कि भारत को अपनी गुट निरपेक्षता की नीति का पालन करना चाहिए, क्वाड से दूर रहना चाहिए और किसी भी गुट में शामिल नहीं होना चाहिए। लेकिन क्या चीन ने इस तरह का माहौल रहने दिया है? क्या चीन की बात मानने वाला समय है? मलेशिया ने 60 चीनी नागरिकों को पकड़ लिया, 6 चीनी बोटों को पकड़ लिया और उसके बाद भी चीन कुछ नहीं कर पा रहा है। इसकी खास वजह यह है कि मलेशिया के पीछे क्वाड खड़ा है, वरना अब तक मलेशिया को मसल चुका होता। क्वाड की शक्ति और क्वाड का डर अब चीन को दिख रहा है। आर्मेनिया और अजरबैजान की लड़ाई अब एक छोटी लड़ाई नहीं रह गई है। रूस की काफी कोशिशों के बावजूद अजरबैजान और आर्मेनिया में सुलह नहीं हो सकी और जिसका सबसे बड़ा कारण अजरबैजान है, जो कि तुर्की के इशारे पर चल रहा है। अब उसके तुरंत बाद आर्मेनिया अजरबैजान पर भारी पड़ते हुए उसके प्रमुख शहरों को निशाना बना रहा है। साथ ही साथ सैन्य ठिकाने और टैंकों पर भी तबाही मचा रहा है। इतना कम था तो अब एक और देश आर्मेनिया की तरफ से शामिल हो गया है। ये रूस नहीं है, रूस तो पहले से ही शामिल हो चुका है और हथियारों की सप्लाई कर रहा है आर्मेनिया को, जिसकी वजह से पिछड़ता हुआ आर्मेनिया अब आगे बढ़ चुका है और अजरबैजान पर भारी भी पड़ रहा है। वह देश है सर्बिया, और सर्बिया ने लाइव ड्रिल भी कर ली है आर्मेनिया के साथ मिलकर, मतलब कि खुलकर सर्बिया साथ आ गया है आर्मेनिया के। सर्बिया के साथ आने के बाद अजरबैजान सर्बिया को याद दिलाने की कोशिश कर रहा है कि अजरबैजान ने कभी सर्बिया की मदद करी थी, इसलिए आज सर्बिया इस लड़ाई में अजरबैजान का साथ दे, आर्मेनिया का साथ नहीं दे। वैसे आपको बता दें, सबसे पहले ईरान आया था साथ देने के लिए, लेकिन खुद ईरान के अपने ही देश में प्रदर्शन होने लगे, जिसकी वजह से ईरान ने इस लड़ाई से दूरी बना ली। लेकिन अब वापस ईरान, सर्बिया और रूस आर्मेनिया की मदद करने के लिए पहुंच चुके हैं। इस लड़ाई को छोटी लड़ाई समझने की भूल नहीं करनी चाहिए, क्योंकि एक तरफ जहां ईरान, रूस, सर्बिया और आर्मेनिया है, तो वहीं दूसरी तरफ पाकिस्तान, तुर्की, अजरबैजान और पीछे से चीन भी खड़ा है। अगर यह लड़ाई ज्यादा दिन तक चली तो आप यह समझ लीजिए कि यह बड़े लड़ाई का रूप ले लेगा, और अगर कम दिन चली तो भी इसमें अजरबैजान बुरी तरीके से तबाह होने वाला है।
और अजरबैजान के साथ साथ तुर्की भी, जिसकी अर्थव्यवस्था खुद एक पांव पर चल रही है। यहाँ तक कि Armeni@ के साथ Serbi@ के लड़ाके भी पहुंच चुके हैं। हथियारों के साथ साथ अपनी पूरी मदद Serbi@ Armeni@ को दे रहा है और दूसरी तरफ इजराइल से हथियारों का आना भी बंद हो गया है। ऐसे में अजरबैजान तुर्की का एकमात्र सहारा बचा हुआ है चीन, और चीन के हथियार तो पूरी दुनिया जानती है कैसे हैं। और इस वक्त का इस्तेमाल चीन सिर्फ और सिर्फ अपने डुप्लीकेट माल को बेचने में करेगा। यानी कि दोनों ही तरफ से अजरबैजान और तुर्की के लिए बर्बादी के अलावे कुछ भी रखा नहीं है। वैसे आपको बता दें, Serbi@, Armeni@, अजरबैजान ये सभी कभी सोवियत संघ के हिस्सा हुआ करते थे और आज ये सारे देश आपस में ही लगे पड़े हैं। हर बार ऐसा होता था कि इन देशों के बीच अगर किसी तरह का मनमुटाव होता था तो रूस बीच में कूदकर इनके बीच सुलह करा देता था, लेकिन इस बार तुर्की की वजह से अजरबैजान ने रूस की बात मानने से इनकार कर दिया है, जिसकी वजह से यह लड़ाई और भी भयानक रूप लेती जा रही है। फायर ड्रिल के बाद अजरबैजान काफी चौंक गया है, क्योंकि उसे उम्मीद नहीं थी कि Serbi@ Armeni@ का साथ देने के लिए आगे आ जाएगा। वैसे अब आपको क्या लगता है, Armeni@ और अजरबैजान की लड़ाई में किसकी जीत होनी तय है? कमेंट कर अपनी राय जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई न्यूज के साथ।